दिया, BYJU'S ने उसका रिप्लाई दिया और उसके बाद ये एडवाइजरी इशू हो गई। तो हम भी ये मान के चल रहे थे कि अब ये इस तरीके की हरकतों से बाज आएंगे और ऐसे काम नहीं करेंगे। लेकिन रिसेंटली फिर एक न्यूज़ आर्टिकल हम लोगों ने पढ़ा जिसमें ये था कि BYJU'S अभी भी ऐसे ही काम कर रहा है। हमको फिर फॉर्मल इनफॉर्मल सोर्सेज से और भी ऐसी इंफॉर्मेशंस मिली। तब हमने BYJU'S के सीईओ को सम्मन किया है और उनको ट्वेंटी थर्ड को कमीशन के सामने अपीयर होने के लिए कहा है कि उनको अगर अपने पक्ष में कोई बात कहनी हो, कुछ बताना हो या अपनी कार्यप्रणाली में वो तब तक कोई सुधार करें, बताएं, तो हमने उनको एक अवसर दिया है। उसके बाद हम आगे का एक्शन इनिशिएट करेंगे।
तो अभी तक कोई जवाब आया सर? मतलब ये आ रहे हैं या नहीं?
तो वो तो तेईस को आएंगे, अपीयर होंगे, तब बताएंगे क्या बात है।
नहीं इसको आएंगे। किस तरह के मामले और आपके सामने आए जो आपने बताया कि क्या किस फॉर्मल कंप्लेंट
<clears throat> देखिए, हमको जो पता चला वो ये कि बच्चों के और बच्चों के पेरेंट्स के नंबर्स का डेटाबेस खरीदते हैं, कहीं कहीं से आता है इनके पास, उनको फ़ोन करते हैं, रिगरस फॉलोअप करते हैं, बच्चों का साइकोमेट्री टेस्ट कर रहे हैं और पेरेंट्स को एक तरीके से थ्रेट देते हैं कि ये बच्चों का फ्यूचर ख़राब हो चुका है। देखिए, ट्यूशन पढ़ने के लिए आप बच्चों से ये नहीं कह सकते या बच्चों के पेरेंट्स से कि अगर ये ट्यूशन नहीं पढ़ेंगे तो इनका कोई कैरियर ही नहीं है। और ये ख़ास तौर पे फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स जो हैं उन फैमिलीज़ को टारगेट कर रहे हैं। इस तरीके के हमारे पास इनपुट्स आए हैं, तो इन सभी इनपुट्स को हम कोलैबोरेट करेंगे, इनके जवाब के साथ देखेंगे और उसके बाद हमको जैसा लगेगा हम फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए अथॉरिटी को लिखेंगे, फर्दर एक्शन के लिए अथॉरिटी को लिखेंगे।
क्या?